हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी लोगों का डेटा एनालिसिस वीडियो में। दोस्तों ये वीडियो कंबाइंड होगी, टेक्निकल लेवल और डेटा दोनों इसी सेशन में होगा। चलिए शुरू करते हैं एनालिसिस। दोस्तों डेटा हमारे सामने आ चुके हैं। सबसे पहले दोस्तों हम लोग समरी को देख लेते हैं। तो यहाँ पे क्लाइंट जो है इंडेक्स फ्यूचर पे शॉर्ट करके गया, कॉल पे भी शॉर्ट किया, फ्यूचर पे पुट पे भी शॉर्ट किया, स्टॉक फ्यूचर पे भी शॉर्ट किया। FII की बात करेंगे तो फ्यूचर लॉन्ग है, कॉल लॉन्ग है, पुट भी लॉन्ग है और स्टॉक फ्यूचर भी लॉन्ग है। प्रो की बात करेंगे तो प्रो ने इंडेक्स फ्यूचर में लॉन्ग किया, कॉल पे सेलिंग की, पुट पे लॉन्ग किया, स्टॉक फ्यूचर पे सेलिंग किया। डीआई की बात करेंगे तो डीआई इंडेक्स फ्यूचर पे शॉर्ट किया, कॉल पे कोई पोजीशन नहीं है, पुट पे लॉन्ग है, स्टॉक फ्यूचर पे सेलिंग है। तो डेटा काफ़ी नैरो है दोस्तों, अगर देखेंगे तो शॉर्ट कवरिंग हुई है, FII ने अपने इंडेक्स फ्यूचर जो है शॉर्ट किए हैं कवर, और क्लाइंट जो है अपने इंडेक्स पुट को जो है और सेल कर रहा है, कॉल को भी सेलिंग और आज इंक्रीज की है। सो क्लाइंट स्लाइटली जो है बेरी साइड आने की कोशिश में है। प्रो ने अपने सेम डेटा को जो है कैरी ऑन किया है। अब आइए उस होल्डिंग वाले डेटा पे चलते हैं जहां से हमें जो है कंक्लूजन मिलेगा एक मार्केट के लिए। और मार्केट काफ़ी नैरो रेंज में है दोस्तों, सो बड़ा ट्रेड अभी मत कीजिए, अवॉइड कीजिए। मार्केट इस कंडीशन में चल रहा है कि देख के जो है मार्केट को नींद आने लग रही है। I hope सब लोगों की सिचुएशन यही होगी। निफ्टी तीस पॉइंट में चल रहा है, बैंक निफ्टी जहां से खुला था वहीं मात्र एक पॉइंट के क्लोजिंग जो है दिया है प्लस में। तो क्या मतलब है इस इतने बड़े जो है रेंज का, इतना बड़ा रेंज तो इससे बढ़िया कि मार्केट चले ही ना तो ज़्यादा बेटर होगा। Because इसमें अगर आप एंट्री करेंगे तो फिर एग्जिट नहीं लेंगे, एग्जिट लेंगे तो फिर ब्रोकरेज जाएगी घर से, सो प्रॉफिट होना नहीं है। इसलिए मैं इंडेक्स पे कोई कॉल भी नहीं दे पा रहा हूँ टेलीग्राम पे। जो लोग नए जुड़े हैं वो लोग भी सोच रहे होंगे कि पता नहीं कौन सा चैनल है यहाँ पे तो कॉल ही नहीं मिल रही। लेकिन दोस्तों जब तक कॉल बनेगी नहीं तो मैं प्रॉपरली दूंगा नहीं, क्योंकि उसमें टारगेट जो है दिखने चाहिए आते हुए, सामने से दिखता है कि टारगेट है ही नहीं है फिर क्या दे। इसलिए मैं आप लोगों को सिर्फ लेवल दे रहा हूँ, लेवल के ऊपर ही प्ले कीजिए, थोड़े मोड़े मिल जाएंगे। अदरवाइज स्टॉक स्पेसिफिक रही। आज एक बढ़िया स्टॉक ऑप्शन दिया था लेकिन मिस हो गया, अदरवाइज वो स्टॉक जो है डबल हो गया था, काफ़ी अच्छी जो है मोमेंट उसमें मिली थी। अब आइए चलते हैं दोस्तों, तो सबसे पहले हम लोग इंडेक्स फ्यूचर को देखते हैं। तो यहाँ पे देखिए जो क्लाइंट है वो लॉन्ग्स जो है थोड़ा सा कम किया है, फिफ्टी फाइव थाउजेंड हो गया। डीआई के पास देखिए तो ट्वेंटी थाउजेंड जो है शॉर्ट एज ऑन it पहले की तरह। FII की जो शॉर्ट है वो कम हुआ है, अब ट्वेंटी ट्वेंटी टू थाउजेंड जो है थर्टी के सामने जो है आ गया है, सो थोड़े से कम हुए हैं। प्रो के वही शॉर्ट है, ट्वेल्व के सामने इलेवन है, सो ज़्यादा कोई चेंज नहीं हुए हैं। इंडेक्स कॉल की बात करेंगे तो क्लाइंट के पास वन फिफ्टी जो है कॉल सेल थे, अब जो है टू डबल वन जो है सेल है। और FII ने यहाँ पे कॉल जो है इंक्रीज़ किया है, थ्री फिफ्टी जो है किया है, टू फोर्टी टू था, सो फिफ्टी के जो है फ्रीज में कॉल ऐड किया है। प्रो ने भी अपने शॉर्ट को इंक्रीज कर दिया, 91 के सामने 138 जो है शॉर्ट हो गया। अब देखिए इंडेक्स पुट, तो इंडेक्स पुट पे देखेंगे तो क्लाइंट के 380 जो है शॉर्ट थे, अब जो है 55, 558 जो है शॉर्ट हो गए, पाँच लाख अंठावन हज़ार, फाइव लाख फिफ्टी एट थाउजेंड हो गए।
डीआई के पास देखिए 135 जो है यहाँ पे इंडेक्स पुट जो है लॉन्ग है 126 के सामने। FII की बात करेंगे तो FII ने पुट भी लॉन्ग ऐड किए हैं, 398 जो है पहले था, अब 512 है, लेकिन इसके ऊपर हम लोग रिलायबल नहीं होंगे because हो सकता है कि ओटीएम के पुट जो है ऐड की हो। सबसे मेन जो डेटा होता है वो इंडेक्स फ्यूचर का होता है और स्टॉक फ्यूचर का होता है, क्योंकि यहाँ पे कोई एम्बिगुटी नहीं होती है और ये लोग यहाँ पे शॉर्ट को जो है रिड्यूस कर रही है, एक अच्छी बात है। प्रो की बात करेंगे तो प्रो के पास 144 जो है शॉर्ट थे, अब जो है 89,000 जो है शॉर्ट है। अब दोस्तों स्टॉक फीचर की बात करते हैं तो स्टॉक फीचर पे देखिए क्लाइंट के पास 13 लाख जो है लॉन्ग है, डीआई के पास 14 लाख जो है शॉर्ट है, पहले की तरह सेम है। FII के पास देखिए 96,000 शॉर्ट है, सो इनके शॉर्ट जो है कवर हो रहे हैं। प्रो के पास 239 जो है यहाँ पे लॉन्ग है 258 के सामने, सो थोड़े से प्रॉफिट बुक हुए हैं। तो हम लोग इस डेटा को दोस्तों थोड़ा सा कंक्लूड करते हैं, फाइनल करते हैं, देखते हैं कि हैज पोजीशन के पास किसके बाद जो है लॉन्ग है, किसके पास जो है शॉर्ट है, कौन क्या जो है लेके गया है। तो सबसे पहले हम लोग दोस्तों यहाँ पे क्लाइंट को जो है देखेंगे कि क्लाइंट के पास दोस्तों क्या है। तो क्लाइंट के पास देखिए 55,000 जो है यहाँ पे इंडेक्स फ्यूचर जो है लॉन्ग है। कॉल जो शॉर्ट है दोस्तों वो 211 जो है शॉर्ट है यहाँ पे कॉल, और पुट जो शॉर्ट है वो 558 जो है पुट शॉर्ट है। सो टोटल जो इनकी पोजीशन हो जाएगी इनके पास वो हो जाएगी दोस्तों फोर लाख टू थाउजेंड। तो इनके पास दोस्तों फोर लाख टू थाउजेंड के करीब दोस्तों अभी भी लॉन्ग पोजीशन है। अब बात करेंगे दोस्तों FII की, तो FII के पास देखिए 22,000 जो है इंडेक्स फ्यूचर सेल है। इसके बाद 350 जो है यहाँ पे कॉल जो है लॉन्ग है, और इसके बाद पुट जो लॉन्ग है दोस्तों वो 512 है। ये पुट की पोजीशन थोड़ी सी दोस्तों डाउट में जो है डाल रही है, क्योंकि 5 लाख जो है इनके पास पुट लॉन्ग हो गया, तो आखिर ये करना क्या चाहते हैं ये देखने वाली बात होगी, थोड़ा सा सावधान रहना होगा। तो बहुत ज़्यादा नहीं, लेकिन इनके पास 185 जो है सेल पोजीशन है, 1,85,000 जो है इनके पास शॉर्ट सेल है। अब बात करेंगे दोस्तों प्रो की, तो प्रो के पास 11,000 जो है इंडेक्स फ्यूचर शॉर्ट है, 138 जो है यहाँ पे कॉल शॉर्ट है, और पुट जो शॉर्ट है दोस्तों वो 89,000 शॉर्ट है। सो टोटल इनकी पोजीशन निकल के आएगी 60,000 जो है इनके पास सेल है। सो ये जो दोनों बड़े ट्रेडर हैं स्टिल जो है सेल में है, क्लाइंट सेम वही जो है लॉन्ग पोजीशन जो है होल्ड कर रहा है। यहाँ पे FII की जो एक पोजीशन है 5 लाख वाली जो पुट, यही सबसे बड़ी जो है इम्पॉर्टेंट एक पोजीशन जो कि डाउट में डाल रही है। तो हमें इसके ऊपर थोड़ा सा जो है सावधानी रख के चलना होगा, because महंगाई के डेटा के ऊपर कुछ चर्चा चल रही है, तो माइट बी पॉसिबल कि उनको पता हो कि महंगाई सही नहीं आने वाली है और महंगाई का जो ट्रिगर होगा मार्केट में मे भी ला सकता है। तो इसके लिए वो पहले से जो है पुट ऐड कर रहे हैं, ओटीएम के पुट, मोहिनी पुट खड़े कर रहे हैं। तो दोस्तों डेटा के बेस पे थोड़े से हमें यहाँ पे सावधानी जो है बरतने की ज़रूरत है, ये हमें दिखाई दे रहा है। डेटा के बेस पे अभी भी जो है देखेंगे तो सेम जो है फिगर आ रहा है, लेकिन मार्केट में डेटा इस हिसाब से दोस्तों प्लेस्ड है कि लोअर लेवल पे मार्केट को सपोर्ट मिल रहा है। सो लोअर लेवल पे कभी भी सेल बटन आप दबाइएगा मत जब तक प्रॉपर जो है कंफर्मेशन ना आ जाए।
कैश का डेटा में देखेंगे तो काफ़ी जो है लो एक्टिविटी है आज के डेट में। FII की तरफ से 61 शेयर और DI की तरफ से 305 शेयर की जो है बाइंग है। हालांकि सेलिंग नहीं है, बहुत अच्छी बात है। अब आइए चलते हैं टेक्निकल लेवल पे, उसके बाद फिर ऑप्शन चैन को एनालिसिस करेंगे और एक फाइनल जो है फिगर आउट करेंगे मार्केट के लिए कि क्या चीज़ें हो सकती है। उसके पहले कहना चाहूँगा कि पहली बार आए सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और टेलीग्राम को जरूर ज्वाइन कीजिएगा, at the rate Nifty I D है, लिंक नीचे आपको मिल जाएगा। सबसे पहले दोस्तों बात करेंगे बैंक निफ्टी की, तो रेजिस्टेंस है 44,620 का, सपोर्ट है 44,245 का। आज मैंने लेवल बहुत छोटे दिए हैं, 620 का ऐसा लेवल है जिसके ऊपर हमें शॉर्ट कवरिंग देखने को मिलेगी, इसीलिए मैंने उसको रेजिस्टेंस के तौर पे लिया, क्योंकि मार्केट को 50 पॉइंट चलने में दोस्तों नानी याद आ जा रही है। मार्केट देखिए 50 पॉइंट तक जो है नहीं चल पा रहा है। इस लाइन को जो कि रिटेस्ट वाली लाइन है, इसको हम लोग और आगे एक्सटेंड कर देते हैं। एग्जैक्टली मार्केट देखेंगे तो इसी के ऊपर से आज रिटेस्ट लिया है, हालांकि बिल्कुल लो पे जो है जाके क्लोज हुआ है। अगर देखेंगे तो जो प्रीवियस हाई था उसको एक बार भी मार्केट ने क्लोज नहीं किया, या तो 2 मिनट 3 मिनट कुछ भी नहीं क्लोज कर पाया, जस्ट उसके नीचे ही नीचे मूव करता रहा। कहीं भी राइज आई है तो वहाँ से फिर सेलिंग आ गई। तो एक क्लियर जो है यहाँ पे पिक्चर दिखाई दे रही है कि अगर मार्केट 44,400 के लेवल को ब्रेक करेगा तो एक थोड़ी सी यहाँ से सेलिंग जो है बन सकती है, और अगर 44,620 का लेवल अगर ब्रेक करेगा तो एक यहाँ पे बाई बन जाएगी जो कि शॉर्ट कवरिंग वाली होगी। लेकिन एक चीज़ याद रखिएगा दोस्तों कि 400 लेवल ब्रेक भी होगा ना तो जितना आए उतना पकड़ लीजिएगा, बिकॉज मार्केट किसी भी लेवल पर रुक नहीं रहा है। अभी जैसे अगर आपने यहाँ सेल किया और यहाँ प्रॉफिट बुकिंग नहीं की 400 440 के करीब में, ये इमीडिएटली बाउंस कर जा रहा है, मतलब मार्केट टाइम ही नहीं दे रहा है। एक तो मार्केट चल नहीं रहा है, दूसरा मार्केट किसी भी लेवल पर टाइम नहीं दे रहा है, यानी कि अगर आपकी गलती से एंट्री गलत हो गई तो आप ट्रैप हो जाएंगे। महज ऑप्शन में 5 से 10 पॉइंट का जो है ट्रेड मिल पा रहा है बड़ी मुश्किल से। अगर आप बिल्कुल राइज पे सेल करेंगे चढ़ के तो वहाँ पे जो है अच्छे खासे गेन मिल सकते हैं, लेकिन राइज पे सेल करने से फिर ये भी फियर रहता है कि कहीं ऐसा ना हो कि लेवल जो है ब्रेक कर जाए और ऊपर की तरफ निकल जाए। तो काफ़ी सारी चीज़ें हैं, सो काफ़ी संभल के काम करने की ज़रूरत है, अदरवाइज स्टॉक स्पेसिफिक रहना पड़ेगा। सो दो लेवल है, 44,400 लेट्स ब्रेक और 44,620, इसको ब्रेक करने दीजिए। एक चीज़ याद रखिएगा कि लोअर लेवल पे सेल को अवॉइड कीजिएगा, लोअर लेवल से मार्केट को सपोर्ट मिल रहा है, सो पॉसिबल है कि वो ब्रेक कर जाएगा। और कल की भी जो ओपनिंग होगी वो होपफुली जो है थोड़ी मोड़ी गैप अप की ही चांसेज यहाँ पे बनी हुई है। अब बात करेंगे दोस्तों निफ्टी की, तो निफ्टी का जो रेजिस्टेंस है वो है 90,435, सपोर्ट है 90,255। एक बहुत अच्छी जो है ब्यूटी ये हुई है निफ्टी में कि 19,300 का लेवल अब हम देखेंगे तो दो दिनों से होल्ड कर रहा है, ये एक बहुत अच्छी बात है। और ये जो मैंने कंसल्टेशन वाली लाइन ड्रॉ की हुई है अभी भी आप उसी रेंज में है, माइट बी पॉसिबल कि कल आप इसको ब्रेक कर लेंगे, और अगर कल आप इसको ब्रेक कर लेते हैं तो आपको एक अच्छी खासी 40 से 45 पॉइंट के मूव मिल सकती है, जो कि 19,375 के ऊपर आने के बाद होगा। यही लेवल है, यहाँ से आप 3 बार रिजेक्शन ले चुके हैं, आज भी वहाँ से रिजेक्शन लिए हैं और एक रेंज में जो है ट्रेड लेने के बाद आप बिल्कुल जो है ऊपर की तरफ आपने क्लोजिंग की है, जो कि बहुत अच्छी बात है। सो 90,375 अगर हम ब्रेक कर लेते हैं तो हमें यहाँ से बुलिशनेस थोड़ी सी दिखाई दे सकती है और हम लॉन्ग जा सकते हैं। और या तो किसी रीजन से गैप डाउन हो, करेक्शन हो और आपको जो है 90,275 के पास मिल जाए। जब तक 19,225 ब्रेक नहीं होगा तब तक ओपनली सेल नहीं आएगा, और जब तक 90,375 प्रॉपरली ब्रेक नहीं होगा तब तक आपको यहाँ से लॉन्ग नहीं दिखाई देंगे। इसके लिए आप बिल्कुल प्रिपेयर रहिएगा, अदरवाइज मार्केट फिर ऐसे ही फ्रस्ट्रेट करता रहेगा रेंज में आके, और जो भी ऑप्शन बायर है उनके प्रीमियम को खाता रहेगा, उनको जो है नुकसान देता रहेगा। अब बात करेंगे दोस्तों यहाँ पे अगले इंडेक्स फाइनेंस निफ्टी की। बड़ी ही जो है दर्दनाक एक्सपायरी हुई, 30 से 40 पॉइंट के रेंज में एक्सपायरी हो गई, कहीं से भी कुछ गेन मिलने से रह गया। तो देखेंगे तो रेजिस्टेंस है 90,920 का, सपोर्ट है 90,685 का। कॉल्स निकालने में रह गए लेकिन कॉल्स निकली नहीं। क्या निकालेंगे 10 पॉइंट के रेंज के लिए? 10 पॉइंट की रेंज है, इसमें कौन सी कॉल हम निकाल के दे, हमारा तो जो है यहाँ पे यही समझ में नहीं आ रहा आजकल। तो देखिए एक रेंज है इसकी 90,760 से लेके और 90,820, इसी के बीच में पूरा दिन इसने टाइम पास कर दिया। जिसने भी प्रीमियम सेल किया उसको मिल गया, बाकी जिसने बाई के चक्कर में रहा उसको तो कुछ नहीं मिला। एक पॉइंट दो पॉइंट मिले होंगे वही बड़ी बात है। तो अगर कल 90,820 को निकालता है तो समझिए कि 30 से 40 पॉइंट की लॉटरी लग जाएगी, इसको लॉटरी बोलेंगे। और अगर 90,755 लेवल ब्रेक करेगा तो इधर से भी 40 से 50 पॉइंट की लॉटरी लग सकती है। इसके अलावा भैया अभी कोई भी जो है लेवल दिख नहीं रहा है जहाँ पे मार्केट जा सकता है। सो मैं तो कहूँगा मार्केट सो जाए तो वही ज़्यादा बेटर होगा। कम से कम ये तो पता रहेगा कि मार्केट सोया है, सो कम से कम जो बायर्स उनके पैसे बचे रहेंगे। आप लोगों के क्या विचार है जरूर अपने विचार रखिएगा। आइए चलते हैं स्टॉक स्पेसिफिक। पहला जो स्टॉक है दोस्तों कल के लिए वो है गुजरात गैस। आज दोनों गैसों में जो अच्छी खासी बाइंग है तो कल उम्मीद है कि गुजरात गैस में एक शॉर्ट कवरिंग बननी चाहिए। 461 के ऊपर बाई करेंगे, 455 का जो है सेल मेंटेन करेंगे। इसके बाद जो नेक्स्ट स्टॉक है दोस्तों वो है भेल। भेल में हो सकता है कि कुछ आपको ना पॉजिटिव न्यूज़ यहाँ पे आती हुई दिखाई दे और आदित्य जो है यहाँ पे लॉन्च होने वाला है इसरो की तरफ से, तो उसका एक पॉजिटिव जो है यहाँ पे डेवलपमेंट जरूर आपको दिखाई देगा। तो भेल को हम लोग बाई करके चल सकते हैं 115.35 के ऊपर, एसएल मेंटेन करेंगे 111 का। अब आइए चलते हैं दोस्तों ऑप्शन चैन के डेटा पे और इसको थोड़ा सा करते हैं ब्रेक। तो सबसे पहले देखिए यहाँ पे जो बैंक निफ्टी का जो कॉल सेलर है 34 लाख है और पुट सेलर है वो 30 लाख है। पूरा डेटा को इस तरीके से इन्होंने प्लान कर दिया है। तो इस तरीके से यहाँ पे प्लेस्ड है कि मार्केट कहीं जाने के लिए रेडी नहीं है। अगर देखेंगे तो आईटीएम पे सिर्फ और सिर्फ शॉर्ट कवरिंग ही हुई है, कुछ फ्रेश में लॉन्ग भी ऐड होते हुए दिखाई दिया, बस क्या फ़ायदा उस लॉन्ग्स का, मार्केट मूव ही नहीं देगा। 44,500 पे 285 के जो है कॉल सेलर है एंड 44,500 पे ही 236 के पुट सेलर है। इसी की बात हुई थी कि ये लेवल टूटेगा तो हमें कुछ मूव दिखाई देंगे। इसी लेवल के आसपास मार्केट घूमता रहेगा, मूव कहाँ से दिखाई देगी। वैसे डेटा इन साइड के थोड़े से पॉजिटिव हो रहे हैं, सो मार्केट में थोड़ी सी भी अगर कोई ख़राब न्यूज़ नहीं आई तो मार्केट एक ऊपर मूव ले सकता है, अदरवाइज फिर यही रेंज में फंसा रहेगा। क्योंकि देखिए सेलर वीक है मार्केट गिरेगा नहीं और बायर्स की थोड़ी कमी है, सो मार्केट ऊपर भी नहीं जा रहा है, लेकिन मार्केट सपोर्ट ले रहा है। अब बात करेंगे दोस्तों निफ्टी का ऑप्शन चैन की, तो 27 लाख जो है कॉल सेलर है, 22 लाख जो है पुट सेलर है। सो निफ्टी में थोड़ा सा डेटा के बेस पे जो है फासला अच्छा खासा है, सो निफ्टी में ही कुछ बात बननी चाहिए। यहाँ पे देखेंगे तो शॉर्ट कवरिंग ही दिखाई दे रही है और सबसे जो ह्यूज वाई है 90,400 पे है, जिसके अंडर में मार्केट अभी बिल्कुल कंट्रोल में है और 90,300 पे एक अच्छा खासा ओआई है। सो 300 के पास जाता है तो एक छोटे से एसएल लेके बाई कर सकते हैं 30-40 पॉइंट के लिए, यही ट्रेड बन रहा है। यहाँ पे देखेंगे तो पुट में जो है सेलिंग अच्छी खासी हुई है। एक्सपायरी अब नज़दीक है, सो लोग अपने पोजीशन को भी जो है स्क्वायर ऑफ करेंगे, बिकॉज जो बाई वाले थे वो उम्मीद ही छोड़ रहे हैं, निफ्टी चली नहीं रही है। चलने वाली 150 पॉइंट की निफ्टी चल रही है, 50 पॉइंट में क्या पॉइंट मिलेगा, यही यहाँ पे जो है सबसे बड़ी विडंबना है। दोस्तों वीडियो को वाइंड अप करने से पहले कहना चाहूँगा कि आज के सेशन में अपने आप लोग भी कुछ विचार रखिए ताकि मोटिवेशन मिले, बिकॉज मार्केट तो मोटिवेशन दे नहीं रहा है। मार्केट में तो दोस्तों कोई मूव आ नहीं रही है, आप सब लोग देख रहे हो। सो कम से कम आपकी बातों को जो है पढ़ के कुछ मोटिवेशन मिलेगा, कुछ लगेगा कि कुछ लोग जो है जुड़े हुए हैं, साथ में बने हुए हैं, तो आगे जो मार्केट का मोमेंट आएगा तो उसको एंजॉय किया जाएगा। Thank you so much for watching दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में।